सुदारक बिल्कु लेकर देश के हजारों किसान सड़क पर आकर केंड सरकार की खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं तो वहीं बिल्कु लेकर सियासी उठापटक जारी है विपक्ष ने सरकार को घेने की पूरी तयारी कर ले है किसान बिल को लेकर विपक्ष का कहना है कि मोजी सरकार किसानों को मजदूर बनाना चाहती है और बरसो पुरानी जमिदारी प्रथा को फिर से शुरूर करना चाहती है वहीं दूसरी तरफ बिल के विरोध में किसान 24 सितंबर से 26 सितंबर तक दीश व्यापी रेल रो को आंदूलन करेंगे इस पर एक रिपोर्ट देखिए इन विधायकों ने हमारे अन्दाता किसानों को अनेक बंदनों से मुक्ति दिलाई है आज़ादी के बाद किसानों को किसानी में एक नई आज़ादी देने का काम हुआ है किसान और गरहा के बीच जो बिचोलिये होते हैं जो किसानों की कमाई का बड़ा हिस्सा खुद ले लेते हैं उनसे बचाने के लिए विदयक लाए जाने बहुत आवशक है तो सुना अपने पीएम मोदी किसानों को असली आज़ादी देने के साथ बिचोलियों से मुक्ति दिलाने की बात कर रहे हैं तो इसके साथ ही पीएम मोदी किसान सुधारक बिल का विरोध करने वालों पर सियासत करने का आरोप भी मड़ रहें कुछ लोग जो लोग दसकों तक देश में शासन करते रहें सत्ता में रहें हैं देश पर राज किया है वो लोग किसानों को इस विशय पर ब्रमीत करने की कोशिश कर रहे हैं